हालो गाईज, वेलकम बेक टू माई चैनल मॉस्पेट्टेक गाईज, आपको तो पता ही होगा कि मुझे ट्रांस्फर्मर बनाने का कितना सके मैं आज तक मेरे इस चैनल पे दो बड़ी हार ट्रांस्फर्मर का वीडियो आपके लिए ला चुका हो तो पहला वाला जो ट्रांस्फर्मर है, वो मेरा बाय वाला मतलब यह 3035 अम्पीर का ट्रांस्फर्मर है और उसके साथ एक 1202 अम्पीर का एक auxiliary सेगेंडरी वैण्डिंग में इसते मौजू थे यह वाला ट्रांस्फर्मर मेने करीब एक साल पहले बनाया था अगर आपने अभी तक यह ट्रांसफर्मर बनने का वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर उपर आई बेटन पर क्लिक करके यह वाला वीडियो देख सकते हैं यह वाला ट्रांसफर्मर में mainly nail audio amplifier circuit जो बनाता हूं उनको test करने के लिए में use करता हूं और 2nd मेरा जो ट्रांसफर्मर है यह हे वाला मतलब 24 12 0 12 ंוכal 10 Amp best transformer इस transforming wenn I came to 4-2 शाइज और आप देखी सकते हैं कि ए कितना इससे ज्यादा हेवी है चांड नंबर कोर पे यह ट्रांसफर्मर करीब 10 Ampere हमको आउटपूट दे सकता है और यह वाला ट्रांसफर्मर में करीब 2 सल पहले बना आता अगर आपने अभी तक यह वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर उपर आई बटन पर क्लिक कर सकते और यह वाला ट्र कोमेंट आ रहा था कि सर आप कोई तीन नंबर कोर पे ट्रांसफर्मर बनाने का वीडियो दीजिए और हाँ मुझा पता है कि चार नंबर कोर थोड़ा साइस में बड़ा होता है तीन नंबर कोर से इसलिए कुछ-कुछ एम्प्लिफायर या हमारे कुछ-कुछ कैबिनेट मे चार नंबर कोर का ये बड़ा बड़ा ट्रांसफर्मर फिट नहीं बैठता है तो आज आपके लिए में एक तीन नंबर कोर पे बाडा जीरो बाडा पाच एम्प्यार। बिट जीरो टुएल देर एम्प्यार का एक सेकेंडरी वाइंडिंग वाला ट्रांसफर्मर तो मैंं यह दो transformer तो एक कवारी के के कावारी के दुकान से खरीच के लाया था तो इनका Core को हम लोग यूज़ करेंगे eBay के चोग है सब बाइंगे चे सब आक्वे लूज़ करेंगेश और इसका जो पूराना प्वाइंडिंग्स है इसको हम लोग फेक देंगे तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे ये दो तीन नंबर का पूराना पोर को हम लोग यूस करके एक नया बारा जीरो बारा पांच एंपियर का एक ट्रांसफर्मर हम बनाएंगे तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिये आप लोग अगर मुझे सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि आपके लिए ऐसे नए-एनए वीडियो लाते जाओ तो ठीक है चलिये आज का वीडियो शुरू करते ह तो चलिए अब लोग अभी अपना ट्रांस्फार्मर का डेटा देख लेते हैं तो मैंने पहले से यहाँ पर ट्रांस्फार्मर ड्रॉव करके रखा है तो यह रहा है इसका प्राइमरी साइट और यह रहा है प्राइमरी में तो हम लोग यहाँ पर मेरा जो बोल्टेज है मतलब 0-230 वोल्ट ऐसी इस पर हम लोग प्रवाइट करेंगे अगर आपके वहाँ पर बोल्टेज थोड़ा काम या ज्यादा है तो आप अपने हिसाब से टन को थोड़ा बढ़ा या कमा सकते हैं ठीके तो यह र 10 व्रम घरेंन रॉट करेगा ठीके तो इसके लिए है तो यैसि कि आपको पता है कि हम लोग तीन नंबर कोर का यूज करेंगे और इसका तीन नंबर कोर का जो बीच का पट्टी होता है मतलब यह बाला सेकशन इस बीच का पत्टी का अगर हम लोग को चोड़ा ही देखेंग तो करीब होगा 51 इंच, ना आफ 1.25 इंच, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग इस ट्रांसफरमर का क्रॉस एरिया निकालेंगे मनलर क्रोस एरिया या कोर एडिया हब लोग बोला है है कि और यह का तीन नंबर कोर का बीच क का पट्ती होता है उसका size 1.25 income अन्ट के साथ हम्म कून कर लेंगे गुना देंगे हम एकम आब constructor का जो Steak हो देख यानी forsk vodka iz Gambto burning को बोलते तो इसका Holz कोगा दो इंच हमलोग दो इंच का सब्सक्राइब बनाएंगे तो इसको आगर गुना करेंगे तो हमको 2.5 स्वेर इंच इस ट्रांसर्मया का क्रॉस एडिए निकलेगा ठीके और अगर हम लोग अभी सब्लून टीबी ही मतलब तर्न पार वर्ट इस ट्रांसर्मया का निकालेंगे तो ट्रांसर्न पार निकालने के लिए मेरे पास अच्छा क्वालिटी का पोड़ है इसलिए मैं 7.5 को जो हम इस ट्रांसफर्मर का जो क्रॉस एरिया है मतलब 2.5 उस क्रॉस एरिया से इसको भाग दूंगा तो यह होगा मतलब 3 मतलब 3 होगा इस ट्रांसफर्मर का टर्न पर फोल्ट मतलब अगर प्राइमरी में हम लोग 3 टर्न देंगे तो एक बोल्ट ट्रॉप होगा और सेकेंडरी में अगर हम लोग 3 टर्न देंगे तो एक बोल्ट इंक्रीस होगा ठीके तो प्राइमरी 230 वोल्ट AC प्राइमारी मरी के लिए जो हम लोग टान देंगे इस टान्सफर्मेर का मतलब 230 इन्टु 3 इक्वल्स 690 टान्स ठीके और 12 वोल्ड सेकेंडरी के लिए जो हम लोग टान देंगे होगा 12 इन्टु 3 मतलब 36 टान्स मतलब इस टान्सफर्मर बनाने के लिए हम पर प्राइमारी में हम लोग 690 टान्स टान्स ठीके और सेकेंडरी के लिए यहाँ पर यहाँ से सुदू करेंगे मतलब यहाँ पर जीरो टान्स होगा जीरो टान्स के से यह जो मिदल पॉइंट है यहाँ पर ठाक्टिस टान्स होगा और 36 टान्स से यहाँ यहाँ पर जो एक 12 वोल्ट कर दूसरा लूप है मतलब और 36 तन देना पड़ेगा मतलब 72 टरन पर अगर 36 चतिस अगर हम लोग एड़ करेंगे तो 72 टरन होगा ठीके और वैसे ही यह 012 जो डूसरा अक्जिलरी सेगेंडरी वाइंडिंग होगा उसके लिए भी हमें 36 तन देना पड़ेगा ठीके तो अभी हम लोग जान लेते हैं कि कहाँ पर कॉनसे गेज का वायर हम लोग यूज करेंगे तो प्राइमारी के लिए हम लोग जो वायर यूज करेंगे उसका HWG होगा 23 नमबर यह जो 690 हम लोग टन देंगे प्राइमारी वायर का होगा 23 नमबर वायर ठीके और जो हमारा मेन 5 एमपेर का सेगेंडरी होगा उसके लिए हम लोग यूज करेंगे अठरा मेन सेगिंडरी होगा आठरा नमबर वायर ठीके और जो आकजिलरी है उसके लिए हम लोग यूज करेंगे 23 नमबर वायर सॉरी 23 नहीं 22 नमबर वायर ओक्सिलरी सेगिंडरी के लिए हमें लगगा 22 नमबर वायर अगर आप चाहे तो यहाँ पर 20 नंबर वायर भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन वहाँ पर आपको 10 MPR करन नहीं मिलेगा उससे थोड़ा कम MPR मिलेगा ठीके तो यह रहा हमारा ट्रांसफर्मर का डेटा और अभी हम लोग इस डेटा को काम पर लगा के अपना ट्रांसफर्मर वा पर ट्रांसफर्मर का बॉबिन भी फीट कर लिया है और उसमें पहले हम लोग एक इंसुलेशन पेपर को एक लियर चला देंगे तो देखें मैं अभी इंसुलेशन पेपर को चला रहा हूं और इसको टेप से हम लोग अच्छे से रैप कर देंगे अभी इसके ऊपर हम मेरे आपसे बिंती है कि आफ विडियो को स्कीप मत करिये अगर स्कीप कर देंगे तो आपको कुछ-कुछ जगा पर समझने में प्रोब्लेम होगा फिर आप लोग फिर से कमेंट करेंगे कि भाई ये जगा समझ में नहीं आया सार आप इस जगा को अच्छे से समझाइए तो मैं आपसे विंति करता हूँ कि वीडियो को स्कीप मत करिये और पूरा देखिये आपको इसे बहुत अच्छा अब लोग इसको टेप लगा के वाइंडिंग को स्टार्ट कर देंगे कि आप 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 स्टार्ट कर देखिये और आप लोग देखिसकते कि अभी प्राइमरी वाइंडिंग हमारा रेडि हो चुका है तो थोड़ा सा ज्यादा वायर काटके हम लोग फिर से एक वायर स्लीप काटेंगे और वाइंडिंग का एंड को हम लोग फिर से आइसलेट करके अच्छी तरह के से टेप लगा देंगे जाते वाइंडिंग खुन ला जाए फिर से ठीके और उसके उपर से फिर से हम लोग वाइंडिंग पेपर को चड़ा देंगे एक लिया स्केंदरी वाइंडिंग को स्टार्ट करने का तो यए रहा हमारा अच् weitere नमबर का वायर तो इkiye लिए में लिए कला मोटा वाय suits का लिया है और अभी हम लोग मधिस्मा पूर्ट का इस वाइंडिंग के मत बेधने को अच्छे थेख सकेी टेप लगा देंगे और अभी हम लोग फिर से winding करना स्टार्ट करेंगे जैसे कि हमने primary winding में भी किया था एक लियार secondary winding हो जाने के बाद हम लोग फिर से insulating paper लगा के फिर से हम लोग अपना next winding स्टार्ट करेंगे और इसे के साथ गरिस हमड़ा पहला 36 टन हो गया है आप लोग देखी सकते कि मैंने अभी जीरो फोल्ड का एक लूप को बहार निकला है तो इस लूप को बहार निकलके हम लोग फिर से 36 टन डालना स्टार्ट कर देंगे हमारा और इसके साथ हमारा पूरा secondary winding भी wind हो चुका है तो मैंने अच्छी तरह किसी टेप लगा दिया है और अभी हम लोग 012 बाला एक देर अंपियर का auxiliary winding को wind करना स्टार्ट करेंगे इसलिए मैंने 23 नंबर वायर का use क्या है आप लोग देखी सकते हम इस 23 नंबर वायर को wind करते रहेंगे और winding हो जाने के बाद हम लोग एक लेयर फिस से insulating paper चड़ा जाएंगे और उसी के साथ हमारा transformer winding करना पूरा complete हो जाएगा So guys हमारा transformer का तो coil winding करना अभी हमारा खताम हो गया है तो अभी हम लोग इस coil को varnish कर रहे है तो varnish करना बहुत ही important एक काम है तो इससे हमारा transformer और भी अच्छा बनेगा और बहुत दिन तक चलेगा भी तो अभी हम लोग इस varnish में थोड़ी दर winding को दूबा देंगे फिर इसको हम लोग अच्छे से धूपे सुखाएंगे तो गाइस अभी varnish पूरी तरीके से सूख चुका है ठीकि और यह बहुत हाइड भी हो गया है कोय तो अभी हम लोग इसके अंदर एक कोड डालेंगे तो आप लोग देखी सकते हैं कि मेरे पास तीन नंबर का कोर है अभी यह तीन नंबर का कोर हम एक साइट से एक और दूसरे साइट से करके एक एक करके इसमें पूर्ड डालते रहेंगे आप लोग देखी सकते हैं कि मैं कैसे पोर्ट डालूंगा और पोर्ट डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके इसे हतोड़ा या एक लकडी का पीछ से हम लोग इसको ठोक ठोक के इसके अंदर बिठा देंगे कोर आपको जितना हो से के टाइट लगाना पड़ेगा और देखिए अभी हम मैंने सारे कोर लगा दिया है तो अभी हम लोग इस पे जो कोर का बीच-बीच में जो गैप है वहाँ पर मैं आई सेक्शन लगा देऊंगा और आई सेक्शन लगा देने के बाद हम लोग पढ़ेगा अभी तयार हो चुका है तो अभी टाइम है इसका टेस्ट करने का तो चलिए शूरू करते और आए में अब्ट इसको को तुम्ह Current अब्रेट को रहंगा जब पहले हम लोग इसका और को प्रायामारी वाय्डिंग को चेक करेंगे यहाँ परठास घृस्रा सारे इंसुलेशन खोल लिया है सेकेंडरी का भी मैं पहले बोल दू कि यह सेकेंडरी आपर आप लोग कमेंट जरूर करेंगे कि यहाँ पर यह दो तार क्यों है मैं आपको बोल दू कि जब मैं वाइंडिंग कर रहा था तो यह अठरा गेज का जो तो वायर था थोड़ा सा कम मेरे हिसाब कम कर लिया था मैं इस पास थोड़ा कम हो गया था इसलिए मैंने दो 20 गेज का तार को एक साथ करके करीब 2-3 टान कम हो गया था उतना तार मैंने इसको जोईंट कर लिके इसमें टन दे लिया था तो यह कोई बड़ी बात नहीं है ट्रांसफर्मर में ऐसा होता ह ही है ठीक है तो अगर आप आपको कितना टर्न्स देना पड़ेगा कितना ग्राम तार्थ लगेगा मैं आपको वीडियो के अंत में बोल दूंगा ठीक है तो पहले हम लोग चलिए इसका प्राइमरी को देख लेते हैं ठीक है लाइट जल नहीं रहा है ठीक है मतलब ठीक है सेकेंडरी बे लाइट जल रहा है अब यह वाइंडिंग भी सही है और अब यह बारा जीरो का जो एक अक्जिलरी सेकेंडरी वाइंडिंग है लोग पावर का इसका हम लोग देहेंगे देखे यहापर भी जल रहा है ठीक है और प्राइमरी से सेकेंडरी बे कोई शॉर्ट स गो गलो नहीं कर रहा है मतलब transformer अभी रेडियर तो गाइस अभी मैंने इस ट्रांसफर्मर को में इस पावर के साथ डायरेक्ट आउन कर दिया है तो चलिए देखते हैं आउट्विट में कितना वोल्टेज आ रहा है अले हम इस लूप पे चेक करेंगे यहाँ पर आपको यह रीडिंग मिलेगा आपको देखने को देखिए तो इस लूप पे आ रहा है करीब 11.2 वोल्ट्स ठीक है और इस लूप में आ रहा है 11.2 वोल्ट्स मतलब ट्रांस्फर्मर अच्छी तरीके से काम कर रहा है वोल्ट्स थोड़ा सा कम है क्योंकि मेरे यहाँ पर थोड़ा पावर स्वाड़ेज का प्रॉब्लेम चल रहा है तो मुझे लग रहा है इसके लिए यह कम है अगर आप यह ट्रांस्फर्मर बनाएंग है तो यहाँ पर भोल्डेज है 11 पॉइंट 7 गोल्ट्स के करीब यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है और जब हम लोग इसको शॉट करते हैं तो अगरा त्रांस्फर्मर चितर के से काम कर रहा है तो गाइस मैं आप लोग को बोल दूँ कि यह ट्रांस्फर्मर माने के लिए मुझे 23 नंबर का तार 200 ग्रम मतलब 250 ग्रम लगा है और 18 नंबर का तार आप लोग 200 ग्रम लाईए आपका उच्छ से काम बन जाएगा और तीन नंबर का कोड आप लोग लिजे करीब 3 किलो मतलब ई और आई सेक्षन मिला के तीन किलो आप लोग कोड लिजे आप लोग का काम हो जाएगा और 23 नंबर का तार आप 50 ग्रम खरीच सकते आपका उससे आसानी से पूरा कॉंप्लीट हो जाएगा ट्रांस्फर्मर आप लिए बस इतना ही आशा करता हूं कि आपको एक ट्रांस्फर्मर बनाने का वीडियो बहुत पसंद आया है अगर पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिए और मेरी इस वीडियो को शेयर कीजिए मैं चैनल पे नए आया है तो प्लीज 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 मैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजुवाला बेल आइकेन भी दवा दीजिए अगर आपको ट्रांस्फर्मर बनाने में किसी भी तरह कोई प्रॉब्लम आए तो आप बेजी जिएक नीचे कॉमेंट कर सकते ह मैं इसको हड़ करने का पूरा कोशिश करूँगा तो मिलता हूं मैं आपके साथ अपने अगले वीडियो पर तब तक के लिए बाए